अपना बॉटल वाला एग्जांपल स्टार्ट कर रहा हूं, ठीक है। आराम से enjoy this movie show, simple movie start कर रहा हूं मैं, ठीक है। पूरा बॉटल बॉटल चलेगा। सर ये सब कुछ नहीं पढ़ना, हटाओ इसे, हटाओ। सर ये सब आपको पढ़ना तो है ही इवेंचुअली, बट एंजॉय लेकर पढ़ना है। सबसे पहले एकदम आपके सामने एक मूवी प्रेजेंट किया जाएगा, बॉटल वाला एग्जांपल, जो सो कॉल्ड मैं रूल 42 को एक्सप्लेन करने के लिए यूज करता हूं। एंड मुझे इंटरमीडिएट लेवल पे स्टूडेंट्स ने बहुत पॉजिटिव फीडबैक दिए। इनफैक्ट जब रिव्यूज आता है तो ये लिख कर आता है, सर आपका बॉटल वाला एग्जांपल आज भी याद है। <laughs> तो I am going to explain this bottle वाला example. I know you are very curious to know rule number 42, ठीक है। तो चलो सर सबसे पहले समझो ये रूल 42 क्या है। ये रूल 42 है कि आपके पास इनपुट है, इनपुट, इनपुट मतलब, इनपुट मतलब रॉ मटेरियल हो गया, सेमी फिनिश्ड हो गया, वर्क इन प्रोग्रेस, ये आपके पास इनपुट रॉ मटेरियल। और आपके पास है इनपुट सर्विसेज, आपके पास इनपुट है और इनपुट सर्विसेज है। इस पर जो जीएसटी लगा है वो हमारा इनपुट टैक्स है, इस पर जो जीएसटी लगा है वो हमारा इनपुट टैक्स है, ठीक है, ओके। तो ये है मेरा इनपुट टैक्स, ये है मेरा इनपुट टैक्स। ये क्या है सर? इसमें पानी देख पा रहे हैं आप? देखो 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 ठीक से, पानी दिख रहा है, पानी दिख रहा है आपको, दिख रहा है? ये है हमारा इनपुट टैक्स। क्या है सर इसमें? ध्यान से देखो इसको, ध्यान से देखो, देखो इसका कलर ग्रीन है, <laughs> आपको कुछ दिख नहीं रहा है, ग्रीन कलर ये दिखाता नहीं है, ठीक है, इट्स क्रोमा यू नो, ये ग्रीन कलर दिखाता नहीं है, ये ग्रीन है, ठीक है, ये ग्रीन है, आपको कुछ दिख रहा है, ये बॉटल नहीं है, हाँ ग्रीन है, देखो लिखा हुआ है इसमें बी स्टार बॉटल है। मेरे पास बहुत सारा बॉटल्स पड़ा हुआ है यहाँ पे, तो दिखा रहा हूं मैं, सुनो, ये हमारा बॉटल एक्ट। सर इसमें क्या है? सर इसमें आपने जितना भी इनपुट, जितना भी इनपुट है आपका और जितने भी इनपुट सर्विसेज है, यानी शॉर्ट में, शॉर्ट में आई प्लस आई एस। ओ सर इसमें कैपिटल गुड्स नहीं है? नहीं नहीं, कैप गुड्स नहीं है, अभी कैप गुड्स का बात नहीं करेंगे। इसमें क्या है? इनपुट। मैं देख रहा हूं, अरे हाँ तू मेरा इनपुट टैक्स है, मैं तेरे, मैं तुझे लूंगा, हाँ हाँ मैं तुझे खाऊंगा, तू मेरा क्रेडिट है, मैं तुझे खाऊंगा, मैं ये सपना देख रहा हूं, तू मेरा क्रेडिट है, मैं तुझे खाऊंगा, ये पूरा बोतल तू मेरा क्रेडिट है, मैं तुझे खाऊंगा, ये मेरा इनपुट टैक्स है, ठीक है। Total, total input tax for a month. मैं भी रिटर्न फाइल कर रहा हूं, मैं जैसे मैं कुछ परचेस करता मैं इसमें भर लेता, कुछ परचेस करता भर लेता, कुछ परचेस करता भर लेता। अब खत्म हो गया, मंथ एंड हो गया। अब ये मैं देख रहा हूं, हाँ हाँ तू मेरा इनपुट टैक्स है, ठीक है।
सडनली मेरे पास एक ठो थप्पड़ पड़ा पीछे, सडनली एक थप्पड़ पड़ा, एक क्या हो गया, क्या हो गया, कौन मारा, कौन मारा, कौन मारा? वत्स सुनो बेटा सुनो, वत्स सुनो बेटा सुनो, हाँ हाँ सुन रहा हूं। ये जो इनपुट टैक्स है, ये जो इनपुट टैक्स है तुमने एक्सक्लूसिवली यूज किया था नॉन बिजनेस पर्पस के लिए। हाँ याद है, याद है, हाँ याद है, याद है। तुमने से इसमें, तुमने इस बोतल में से कुछ एक्सक्लूसिवली यूज किया था नॉन बिजनेस पर्पस के लिए। याद कर, तुम बोतल में तो डाल लिया, बोतल बड़ा कर लिया, अब तुमने इसमें से कुछ ऐसा इनपुट टैक्स है जो तुमने यूज किया था नॉन बिजनेस पर्पस के लिए। हो हाँ हाँ हाँ, अब मुझे याद आया, अरे हाँ 17(1 सर ने पढ़ाया था, हाँ हाँ हाँ, उसमें नॉन बिजनेस पर्पस के लिए जो क्रेडिट है वो हमें हटाना पड़ेगा, हाँ हाँ। तो मैंने एक छोटू सा बोतल निकाला, ये भरा हुआ है, छोड़ो <laughs> ये भी भरा हुआ है, छोड़ो <laughs> ये निकाला मैंने, ये निकाला, देखो ये मैं ऑलरेडी स्टोर करके रखा हूं, ठीक है। अब इसको मैं खोलने वाला हूं। अब मैं इसको क्या कर रहा हूं, देखो मैं इसमें से कुछ निकाल दे रहा हूं, ठीक है, लो निकाल दिया। तो मैंने क्या से क्या ट्रांसफर किया, टोटल इनपुट टैक्स से मैंने ट्रांसफर कर दिया। अच्छा बेटा, जो इनपुट तुमने एक्सक्लूसिवली नॉन बिजनेस पर्पस के लिए उसके, उसको तो हटा दे, उसको हटा दे, हटा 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 हटा, ठीक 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 है, हटा दिया, इतना एक्साइटेड मत हो, हटा दिया ना, तुमने बोला हटा दिया, तो ये थोड़ा सा कम हो गया, मुझे डर, मुझे खराब लगा, थोड़ा सा डर, थोड़ा सा कम हो गया, ठीक है कोई बात नहीं। अरे जो इनपुट मेरा है बिजनेस पर्पस के लिए नहीं है, exclusively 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 non business purpose के लिए है, उसका तो क्रेडिट मुझे नहीं मिलेगा ना, वो तो मुझे हटाना पड़ेगा। अब बताओ, अब ये मेरा है, अब ये मेरा है, अब तुम क्या कर सकते हो बताओ। फिर एक तो आया, ए, कौन मारा, कौन मारा, कौन मारा, कौन मारा, कौन मारा बेटा, कौन मारा? व्हाट्स भगवान जी बोल रहे हैं, मतलब लॉ मेकर बोल रहा है कि जो तुमने input tax exclusively exempt supply के लिए यूज किया था उसको हटा। बोला हाँ, हमने कुछ इनपुट एक्सक्लूसिवली एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए भी यूज किया था। और 17 सबसेक्शन 2 बोलता है कि अगर कोई इनपुट तुमने बिजनेस, अ, टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट दोनों के लिए किया तो एग्जेम्प्ट वाला को हटाना पड़ेगा। तो फिर मेरे को खोलना पड़ेगा, बहुत मेहनत है सर। अब आएगा दूसरा बॉटल, ये दूसरा बॉटल है, फिर इसको खोलूँगा, अब इसको इसमें डाल दूँगा, ज्यादा नहीं डालूँगा, थोड़ा ही डालूँगा। <laughs> ये लो सर, डाल दिया। सर ये कम हो रहा है, आप ध्यान दे रहे हैं, ये कम हो रहा है, ये एग्जाम में आपको यही कम करना है। देखो याद करो, अभी तक मेरे पास ये दो बोतल है। पहला क्या था सर? ओ हाँ हाँ, ये वो इनपुट टैक्स थे जो एक्सक्लूसिवली आपने नॉन बिजनेस के लिए यूज किया, इसको तो हटा दिया आपने, हटा दिया। फिर ये क्या है? आ, हाँ ये वो इनपुट टैक्स है जो आप एक्सक्लूसिवली एग्जाम सप्लाई के लिए इस्तेमाल किया। अच्छा अच्छा, इसको भी हटा दो। Yes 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 yes, मेरे को मेरा इनपुट टैक्स मिलने वाला है। अरे हद हो गया यार, अब तो मारे जा रहे हैं सब लोग हमको। हटा दे क्या, पूरा हटा दे क्या? <laughs> ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है, पूरा हटा दे क्या इसको हम? तो भगवान जी बोलते हैं, लॉ मेकर बोलता है, अरे गाड़ी खरीदा याद है क्या तेरे को, नया नया होंडा सिटी गाड़ी खरीदा था। हाँ, गाड़ी खरीदते समय तो बोतल में डाल लिए, अब क्रेडिट क्लेम करते समय तो उसको हटाना पड़ेगा। गाड़ी खरीदा है, याद है, जिम गया, जिम सॉलिड जिम गया, ब्यूटी पार्लर सर्विसेज गया भाई, ब्यूटी पार्लर सर्विसेज लिया, प्लास्टिक सर्जरी करवाया है, हेल्थ इंश्योरेंस कराया, लाइफ इंश्योरेंस कराया, भूल गए क्या ये सब चीज? सैंपल में बांटा है, गिफ्ट बांटा है, हाँ हाँ है इसमें, इसमें कुछ है ऐसे आइटम्स, तो हटाओ उसको। सर मान गया सर, हम जो सोचते हैं वो होता नहीं है, हम जो नहीं सोचते वो होता है। अब लो भाई तीसरा बॉटल आ गया, फिर कम कर रहा हूं सर, ऐसे तो ऐसे ही खत्म हो जाएगा मेरा क्रेडिट। हाँ ऐसे ही खत्म होगा, ऐसे ही खत्म होगा हर चीज का। <laughs> अब देखो मेरे पास तीन बॉटल है, कलर आपको नहीं समझ में आ रहा, मुझे समझ में आ रहा है। पहला जो पहले निकाला था क्या था, ये क्या था, क्या था? Exclusively exempt, uh, exclusively non business purpose, personal. दूसरा क्या था, दूसरा क्या था? एक्सक्लूसिवली एग्जेम्प्ट सप्लाई, हटा दिया इसको। तीसरा क्या है? ब्लॉक्ड क्रेडिट्स। इसको क्या बोलते हैं? ब्लॉक्ड क्रेडिट्स, जो स्पेसिफिकली 17(5 में मेंशन्ड है। क्योंकि देखिए ब्लॉक क्रेडिट्स का दूसरा बॉटल से कनेक्शन क्यों नहीं है? क्योंकि block credits is specifically mentioned in the law overriding other provisions. आप उसको किसी भी पर्पस के लिए यूज करिए, ब्लॉक्ड है। और 17(5 में रिस्पेक्टिव सेक्शन है, ब्लॉक्ड है, तो इसको भी आपको हटाना पड़ेगा। तो गाइस मैं अब इस बोतल का नाम दे देता हूं, ठीक है, बॉटल्स का नाम दे देता हूं। ये जो बॉटल था ना, ये जो बॉटल स्टार्टिंग में जो बॉटल था, because side by side sir पढ़ाई भी तो करना पड़ेगा, खाली बोतल बोतल में चले जाएँगे वरना। ये जो स्टार्टिंग वाला था वो था मेरा पहला बॉटल जिसका नाम है टी, टी।
इसमें से पहले T1 से कुछ ट्रांसफर किया गया, T से T1 में ट्रांसफर किया गया, फिर इसमें से, फिर इसमें से T2 में ट्रांसफर किया गया, exempt supply, T2 exclusively exempt supply. फिर इसमें से कुछ ब्लॉक क्रेडिट्स में ट्रांसफर किया गया, इसमें से कुछ ब्लॉक क्रेडिट्स में ट्रांसफर किया गया, T3। Sir पढ़ाई भी कर ली है, मजा भी कर लिए। अब जो बचा है ध्यान से देख वत्स, अब जो बचा है मुझे बताओ गाइस, टी का जो लेवल था पहले थोड़ा ज्यादा था और अभी जो लेवल आप देख पा रहे हो थोड़ा कम है, क्योंकि T1 में, T2 में, T3 में, तीनों में ट्रांसफर हो चुका है। यानी वो सब वो क्रेडिट्स है जो आपको छूना भी नहीं है, हटा दो वो क्रेडिट्स, भूल जाओ, नहीं मिलेगा आपको। अब जो बचा है, हा, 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 इतना अच्छा लग रहा है सर, इतना अच्छा लग रहा है क्रेडिट्स को देख के सर, सेटिस्फाइड हो गया मैं तो एकदम, बहुत अच्छा लग रहा है सर। फिर कोई थप्पड़ मार दिया सर, चल क्या रहा है लाइफ में मेरे, सब चीज उल्टा हो रहा है, लग रहा है जीएसटी पढ़ा ही नहीं है। वेट करो, फिर कोई मार दिया पीछे से। ओके, सो ये है हमारे पास बचा हुआ क्रेडिट्स, ये हुआ है हमारे पास बचा हुआ क्रेडिट्स। इसको हम अपने लेजर में ले लेंगे पहले, इसको तो हम ले लेंगे, इसको छोड़ेंगे नहीं सर, इसको हम अपने लेजर में ले लेंगे, इसको छोड़ेंगे नहीं। फिर जब कोई पीछे से मारा, वो मुझे याद दिलाया, सुनो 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 सुनो, हम तुम्हारे हित के लिए भी सोचते हैं, ऐसा नहीं है तुम्हारे अगेंस्ट के लिए सोचते हैं। इसमें से कुछ ऐसे भी तो क्रेडिट्स होंगे ना बेटा जो एक्सक्लूसिवली टैक्सेबल सप्लाई के लिए यूज किया है। <laughs> नॉन बिजनेस हो गया, एग्जेम्प्ट हो गया, ब्लॉक्ड हो गया, तो कुछ टैक्सेबल के लिए भी तो यूज किया होगा। बोला हाँ हाँ एकदम किया है, एकदम किया है। क्या खाली टैक्सेबल के लिए किया है? नहीं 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 नहीं, इसमें से कुछ कॉमन भी है। कॉमन मतलब टैक्सेबल प्लस एग्जेम्प्ट, कॉमन मतलब टैक्सेबल प्लस एग्जेम्प्ट, कॉमन मतलब बिजनेस प्लस नॉन बिजनेस। ऐसे भी कुछ क्रेडिट्स है और कुछ ऐसे भी क्रेडिट्स है इसमें जो एक्सक्लूसिवली टैक्सेबल के लिए लिए। आप बात समझ पा रहे हो? तो गवर्नमेंट बोलता है बेटा सुन, एक और बॉटल लेके आ। मैं एकदम बड़ा बोतल ले आया, आ, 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 मैं एकदम बड़ा बोतल ले आया, एकदम बड़का वाला बोतल ले आया, एकदम बड़का वाला बोतल। एक्चुअली इसमें फ्रेश पानी है, खराब हो जाएगा, चेंज कर लेता हूँ। <laughs> दूसरा बोतल ले लेते हैं सर, ये लो। अरे फ्रेश पानी है, मुझे पीना है <laughs> बाद में, तो ये, ये बॉटल ले आया मैंने, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, ये बॉटल को खोलूंगा। अगेन इस बॉटल में से, याद है ये बॉटल, ये बॉटल पता है C1 है, क्या है C1? C1 क्या हुआ पता है? एक बार प्लीज साथ साथ, जो पहले बॉटल था T, उसमें से T1 minus किए, T2 minus किए, T3 minus कर दिए, तीन बोतल में ट्रांसफर कर दिए, बचा C1। C1 आप ले लिए, क्रेडिट लेजर में ले लिए। अब गवर्नमेंट बोलता है इस C1 का कुछ कंपोनेंट एक ऐसा है जो तुम एक्सक्लूसिवली टैक्सेबल के लिए यूज किया है, उसको हटा लो।
मेजॉरिटी हटेगा इसमें, देख लो। अभी भी कुछ बचा हुआ है, अभी भी कुछ बचा हुआ है। ये क्या है सोच के बताओ, क्या है ये, सोच के बताओ क्या है ये, क्या है ये बताओ। सर ये था पहले टी, फिर से रिपीट कर रहा हूं, ये था पहले टी, इस टी में इस टी वन को ट्रांसफर किए थे, इस टी से इस टी टू में ट्रांसफर किए थे, टी टू से टी थ्री में ट्रांसफर किए थे, बचा था सी वन, सी वन में से टी फोर, टी फोर, ये क्या है टी फोर? ये क्रेडिट है जो मैं पी जाऊंगा, पी जाऊंगा, समझ गए, जो मैं एक्चुअली एलिजिबल हूं क्लेम करने के लिए, तो इसको तो मैं अपने सामने रखूंगा। इस तीन को हटा दिया, इसको मैं अपने सामने रखूंगा। ट्राई टू अंडरस्टैंड, इसको मैं सामने रख रहा हूं क्योंकि सर ये टी फोर है, ये आपका है, आपको लेना है। पहला T one, T two, T three तो बेकार था, अब हटा दिया, बट ये टी फोर आपका, आपको लेना है सर। लेकिन अभी भी इसमें कुछ बचा हुआ है दोस्त, बताओ क्या बचा हुआ है। टी वन हट गया एक्सक्लूसिवली नॉन बिजनेस, टी टू हट गया एक्सक्लूसिवली एग्जेम्प्ट, टी थ्री हट गया ब्लॉक्ड, टी फोर भी हट गया एक्सक्लूसिवली टैक्सेबल, तो बच गया कॉमन क्रेडिट्स, मिलावटी वाली क्रेडिट्स बच गई इसमें, टैक्सेबल प्लस एग्जेम्प्ट के लिए यूज हुआ है, बिजनेस प्लस नॉन बिजनेस के लिए यूज हुआ है, ये क्रेडिट्स बच गई इसमें। अब क्या करेंगे सर? अच्छा बेटा, तो इसमें से कुछ तुम मेरा है और कुछ तुम निकलने वाला है। अब डिसाइड करो कि तुम्हारा एग्जेम्प्ट टर्नओवर कितना है, तुम्हारा टोटल टर्नओवर कितना है। अब आप समझे कि मैंने इस, मैंने इसको हल्का क्यों किया इसमें, क्योंकि कुछ ऐसे क्रेडिट्स है जो एक्सक्लूसिवली टैक्सेबल है, they are not subjected to any allocation. ये है वो एलोकेबल क्रेडिट्स, ये है वो एलोकेबल क्रेडिट्स, और इसको बोलते हैं सी टू, इसको बोलते हैं सी टू, सी टू, ध्यान से समझो, इसको क्या बोलते हैं, सी टू। अब इस सी टू में से दो और चीज निकलेंगे, इस सी टू में से दो और चीज निकलेंगे, सुनना ध्यान से। सेवनटीन वन क्या बोलता है, बिजनेस प्लस नॉन बिजनेस। सेवनटीन टू क्या बोलता है, टैक्सेबल प्लस एग्जेम्प्ट, दो चीज बोलता है। तो दोनों का कॉम्बिनेशन हो सकता है, बिजनेस प्लस नॉन बिजनेस भी हो सकता है, एग्जेम्प्ट प्लस टैक्सेबल भी हो सकता है। तो लॉ मेकर बोला चल ठीक है, पहले एग्जेम्प्ट प्लस टैक्सेबल का कुछ करते हैं। बेस्ट है आप अपना एग्जेम्प्ट टर्नओवर देखिए, आप अपना टोटल टैक्सेबल टर्नओवर देखिए। Exempt by total will give you the percentage of exempt, exempt by total will give you percentage of exempt. वो परसेंटेज को इस बॉटल पे अप्लाई करिए। ये बॉटल क्या है, सी टू, ये बॉटल क्या है, सी टू। अब आप वो परसेंटेज जो भी मान लो, मेरे दिमाग में एक एडॉक परसेंट आ रहा है फोर्टी परसेंट, चालीस आपका एग्जेम्प्ट टर्नओवर है, साठ आपका टैक्सेबल है, चालीस बाई सौ, चालीस परसेंट आपका एग्जेम्प्ट टर्नओवर है। तो मैं क्या करूंगा, इसका, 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 इसका क्यों, क्योंकि पहले से हटा चुके काफी चीज, यानी सर अल्टीमेटली आप देख पा रहे हो एक्सक्लूसिवली वाला चीज हटा दिया गया है, जो कॉमन वाला है वही रखा गया है। तो इस कॉमन का चालीस परसेंट।
याद रखना इस कॉमन का 40%, इस कॉमन का 40% क्या डिनोट करता है? ये वो डिनोट करता है कि कितना इनपुट इसमें से एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए तुम एलोकेट कर रहा है। कि 40% क्या है एग्जेम्प्ट का टर्नओवर और 60 क्या है टैक्सेबल, 40 बाई 100, 40% एग्जेम्प्ट है। तो मैं क्या करने वाला हूं, याद करो सेकंड वाला बॉटल मेरा, सेकंड वाला बॉटल क्या था सर? टी टू था। टी टू क्या था? एक्सक्लूसिवली एग्जेम्प्ट। मैं उसी में वापस आऊंगा और एग्जेम्प्ट टर्नओवर में 40% डाल दूंगा, एग्जेम्प्ट टर्नओवर में 40% डाल दूंगा। डाल दिया सर। ये जो क्रेडिट मैंने डाला है ना, ये क्रेडिट मैंने रिवर्स किया है, ये क्रेडिट मैंने रिवर्स किया है, क्योंकि याद करो सी वन जो पहले मेरा था वो ले लिए थे हम, ले लिए थे हम। अब जो 40% है, जब मुझे पता चला मंथ एंड में कि मेरा 40% एग्जेम्प्ट है, तो मैं 40% डालूंगा, एग्जेम्प्ट का चला गया, ये मैं रिवर्स करूंगा। फिर मुझे याद है अरे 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 17(1 ये भी तो बोलता था बिजनेस नॉन बिजनेस, इसमें से कुछ क्रेडिट्स है जो नॉन बिजनेस के लिए यूज हुए हैं। तो मुझे याद आया, हाँ नॉन बिजनेस के लिए कौन सा बॉटल था, पहला वाला बॉटल था जो एक्सक्लूसिवली नॉन बिजनेस के लिए था, वो बॉटल मैं लेकर आ गया। अब इस भी मैं थोड़ा सा कम कर दिया, मतलब ये सारे क्रेडिट्स क्या होंगे पता है, रिवर्स होंगे। और लॉ मेकर बोलता है, लॉ मेकर बोलता है कि ये जो तुमने डाला है ना, डाला है ना, अब ये कैसे सर पता करेंगे कि नॉन बिजनेस के लिए कितना है? लॉ मेकर बोलते था 5%। अब इसका रीजन नहीं पता, दिस अ रूल कि जो कॉमन क्रेडिट बचा उसका 5% will be non business, assume कर लो। तो मैं इसका 5% कैलकुलेट करके हटा दिया, मैं इसका 5% कैलकुलेट करके हटा दिया, सी टू इंटू फाइव परसेंट। अब कोई मारेगा नहीं, ये मेरा है, तो ये मेरा है सर। इसको बोलते हैं हम, इसको हम बोलते हैं एलिजिबल क्रेडिट्स, इसको हम बोलते हैं एलिजिबल क्रेडिट्स, कॉमन का एलिजिबल। और ये तो मेरा था ही, ये क्या है टी फोर, ये क्या है टी फोर। तो T four and common credits का एलिजिबल, जिसको बोलते हैं सी थ्री, क्या बोलते हैं सी थ्री। फोकस नहीं है अल्फाबेट्स पे, फोकस है बॉटल्स पे। ये दो चीज मुझे मिलने वाला है सर, दैट्स इट, खत्म रूल 42, खत्म रूल 42। समझ में आया? कैसा लगा बॉटल वाला एग्जाम्पल? हाँ, कैसा लगा बॉटल वाला example? This is how you have to understand rule 42। This is the basic funda of rule 42। मतलब टोटल टी में से हटाते रहो, कॉमन क्रेडिट तक आया, एलोकेट किया, बिजनेस नॉन बिजनेस के बीच में, एग्जेम्प्ट टैक्सेबल के बीच में माइनस करके जो बचा वो आपका क्रेडिट एलिजिबल है। बस खाली मार्केट में एक तो अगवा फैला हुआ है, इतना डिफिकल्ट है, इतना डिफिकल्ट है सर, समझ में नहीं आता। तो I hope you understood with the help of the bottle example which I have given.